जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का आपके अपनी daily current affairs की क्लास पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 18 अप्रैल 2023 के इंपॉर्टेंट daily current affairs को। कॉपी पेन लेकर के बैठ जाइए और सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट कीजिए। सबसे पहला इंपॉर्टेंट daily current affairs आप सभी के सामने रहा। विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? When is World Haemophilia Day observed? तो फ्रेंड्स आपको याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट दिवस है। तो 17 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व हीमोफीलिया दिवस। अब ये कैसा डिसीज है, इसमें क्या प्रॉब्लम होती है, सारी डिटेल्स मैं आपको देने वाला हूं, बहुत ध्यान से सुनिए। तो वर्ल्ड हीमोफीलिया डे 17 अप्रैल को मनाया जाता है, ये बात आपको समझ में आ गई। जरा इस इमेज को देखिए, क्या हो रहा है, इस व्यक्ति के शरीर से खून निकल रहा है, इसको चोट लग गई है, लेकिन खून रुकता नहीं है। यानी ऐसी बीमारी जिसमें रक्त का थक्का नहीं जमता, ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होती, ऐसी बीमारी को हम हीमोफीलिया कहते हैं। तो जो भी व्यक्ति हीमोफीलिया से पीड़ित होता है उसको, उसके घाव में बहुत जल्दी से क्लॉटिंग नहीं होती है, खून का थक्का नहीं जमता, ब्लड क्लॉट नहीं होता, खून लगातार बहता है और इस बीमारी को हम बोलते हैं हीमोफीलिया। क्लियर है दोस्तों? यदि आपसे पूछा जाए कि हीमोफीलिया कैसी डिसीज है, क्या ये कम्युनिकेबल है या फिर हेरिडिटरी है, तो it is a genetic disease, यानी इसका मतलब है कि एक प्रकार की अनुवांशिक बीमारी है। जब हमारे शरीर में, हमारे ब्लड, हमारे ब्लड में थ्रोम्बोप्लास्टिन, थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है ये पाया जाता हमारे ब्लड में, जो ब्लड क्लॉटिंग के लिए जिम्मेदार होता है। थ्रोम्बोप्लास्टिन, विटामिन के, ये सब एसेंशियल होते हैं हमारे ब्लड क्लॉट के लिए। तो दोस्तों जब इसकी कमी हो जाती है या फिर क्लॉटिंग फैक्टर की कमी हो जाती है, इस वजह से हमें क्या होता है, हीमोफीलिया डिसीज हो सकता है। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात, ये एक प्रकार की हेरिडिटरी डिसीज है, यानी जनरेशन से जनरेशन ट्रांसफर होती है। अब दोस्तों आपको इसका सब्जेक्ट याद रखना है, यानी इसका विषय याद रखना है। तो इसका विषय है access for all, partnership policy progress, engaging government to integrate inherited bleeding disorder into national policy. ये इसकी थीम है, आपको थीम याद रखनी है। दोस्तों हीमोफीलिया के बारे में हम बात करें तो किस व्यक्ति को श्रेय जाता है, तो इनका नाम है फ्रैंक। फ्रैंक आपको याद रखना है, ये जो फ्रैंक श्नाबेल हैं, इन व्यक्ति को जाता है हीमोफीलिया दिवस मनाने का श्रेय। दोस्तों वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया की स्थापना इन्होंने की है, वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया की, और इन्हीं की याद पर, इन्हीं की याद पे हर साल 17 अप्रैल को मनाया जाता है ये इंपॉर्टेंट दिवस। दोस्तों सबसे पहली बार वर्ल्ड हीमोफीलिया डे कब मनाया गया, तो 1989 में सबसे पहली बार वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया गया। इमेज में आप देख पा रहे हैं ये महारानी विक्टोरिया है।
दोस्तों, इस बीमारी को एक और नाम से जाना जाता है शाही बीमारी। दोस्तों, महारानी विक्टोरिया में सबसे पहली बार हीमोफीलिया डिसीज देखने को मिला है, तो इस वजह से इसे शाही बीमारी भी कहा जाता है। और दोस्तों, ऐसा ये भी कहा गया है कि जो शाही परिवार था, तो रॉयल फैमिली था, तो उनके कई मेंबर्स को ये बीमारी देखने को मिली है, इस वजह से इसे शाही बीमारी भी बोला जाता है। आइए कुछ और भी इंपॉर्टेंट दिवस को रिवाइज करते हैं। तो कल हम लोगों ने वर्ल्ड एलिफेंट डे पढ़ा था, यानी सेव एलिफेंट डे 16 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ डे हर साल 7 अप्रैल को मनाया जाता है। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 6 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 6 अप्रैल को, याद रहेगा आपको। दोस्तों, राष्ट्रीय समुद्री दिवस 5 अप्रैल को मनाया जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आप सभी का राजा गुप्ता और आप लोगों को Daily Current Affairs पढ़ाता हूं। आज है 18 अप्रैल और 507 नंबर का आपको Daily Current Affairs मिलने वाला है, जो जीवन पर्यंत मिलेगा। तो दोस्तों, मैं रुकूंगा नहीं, मैं झुकूंगा नहीं। हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपको करंट अफेयर्स दे रहा हूं ताकि आप दोनों मीडियम के छात्रों को इस क्लास का फायदा हो सके। इसके अलावा दोस्तों, ल्यूसेंट स्पेशल static gk मिलता है, Daily Current Affairs का टेस्ट मिलता है। क्लास केवल 25 से 30 मिनट की होती है। करंट अफेयर्स के साथ आपका static gk भी कवर कराता हूं ताकि हर एग्जाम आपका एक संपूर्ण एग्जाम की तैयारी यहां से हो सके। आइए प्रश्न नंबर 2 को देखते हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2022 किसे सम्मानित किया गया, किसे प्रदान किया गया? Who has been awarded the Maharashtra Bhushan award 2022? तो फ्रेंड्स, इनका नाम है डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी। डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी। तो दोस्तों, आपको ऐसे याद रखना है, जो धर्म को फॉलो करते हैं ऐसे अधिकारी, उनको भूषण पुरस्कार तो मिलना चाहिए, ये नाम आपको याद रहेगा। आइए डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी की इमेज आपको दिखाता हूं। तो यह डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी, ये है महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे और दोस्तों ये है देवेंद्र फडणवीस। तो दोस्तों, ये जो अवार्ड है केंद्रीय गृह मंत्री ने दिया है। किसने? भारत के जो यूनियन होम मिनिस्टर है अमित शाह ने प्रेजेंट किया है और रायगढ़ महाराष्ट्र में इन्हें महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार प्रदान किया गया। एक बहुत बड़ी घटना भी हो गई थी जब ये पुरस्कार दिया जा रहा था, लाखों लोग जुड़े थे इनके सम्मान में और लगभग 11 से 20 लोगों की मौत हो गई लू की वजह से। तो आप भी बच के चलें, लू बहुत ज़्यादा अभी देखने को मिल रही है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, इसलिए अपने आप को हाइड्रेट करके रखें, पानी की कमी आपके शरीर में नहीं होनी चाहिए। आइए वापस से टॉपिक में आते हैं। अप्पा साहेब, अप्पा साहेब धर्माधिकारी ये एक फेमस समाज सुधारक है। इन्हें बहुत बड़ा फेम, मतलब इन्हें सोशल रिफॉर्मर कहा जाता है। 2017 में केंद्र सरकार ने इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया, जो भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इसके अलावा अप्पा साहेब जी को यूरोपियन इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ने लिविंग लेजेंड अवार्ड से भी सम्मानित किया है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं, इतने धर्मार्थ कार्य में जुड़े हुए हैं, आप काउंटिंग कीजिए कि आपने एक भी पेड़ लगाए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए छत्तीस लाख इकसठ हजार छह सौ ग्यारह पेड़ लगाए हैं। तो ऐसे व्यक्ति को दिल से सलाम, क्योंकि पेड़ ही हमारा जीवन है, फॉरेस्ट ही हमारा जीवन है। हम उसे काट देंगे तो हम खुद को काट देंगे। आइए महाराष्ट्र भूषण अवार्ड की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये अवार्ड जो है महाराष्ट्र का सबसे बड़ा अवार्ड है, महाराष्ट्र का सबसे बड़ा अवार्ड है। 25 लाख रुपए की इसमें नगद राशि प्रदान की जाती है। 1996 में सबसे पहली बार ये दिया गया था। आइए देखते हैं प्रश्न नंबर 3, भारत ने किस देश में इनी ओचोस 23 युद्ध अभ्यास के लिए फाइटर जेट भेजे हैं? India has sent fighter jet for Inichos Inichos 23 war exercise in which country? तो फ्रेंड्स इनी ओचोस अभ्यास के लिए भारत ने ग्रीस में फाइटर जेट भेजे हैं। ठीक है, ग्रीस में ये युद्ध अभ्यास आयोजित किया जाएगा, मल्टीलेटरल, यानी इसमें बहुत सारे देश इसमें शामिल होंगे। तो यहाँ पर हमारे भारतीय जवान आपको देखने को मिल रहे हैं वायुसेना के, जो वहां पर पहुंच गए। दोस्तों 18 अप्रैल से लेके 8 मई तक इसका आयोजन किया जाएगा और इस अभ्यास में भारत की तरफ से सुखोई 30 एम के आई फाइटर जेट्स भेजे गए। अभी आपको करंट अफेयर्स बताया था, भारत की प्रेजेंट में जो हमारे राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू जी, ये दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी, दूसरी राष्ट्रपति बनी जो इस युद्धक विमान में उन्होंने उड़ान भरी थी। दोस्तों ये जो अभ्यास है भूमध्य सागर मेडिटेरियन सी में करा जाएगा। भारत के अलावा बहुत सारे देश इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, फ्रांस, इटली, ये सारे देश इसमें अभी शामिल हो रहे हैं। दोस्तों अभी आपको मैं बता दूं, आरंभ बैच हमने आपके लिए लॉन्च किया है, जो जीएस का एक कंप्लीट फाउंडेशन बैच है। बिल्कुल जीरो से हम इसकी एडवांस तैयारी आपको कराते हैं, जहां पे आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। यहां पर आपको 11 विषय पढ़ाए जा रहे हैं और जो कि बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे पढ़ाए जा रहे हैं। आपको recorded class, live class, bilingual class notes, बहुत कुछ मिलेगा केवल एक ही आपके फाउंडेशन कोर्स से। अगर आप इस कोर्स में एनरोलमेंट करना चाहते हैं तो आपको रूट एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। रूट एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद दोस्तों यूज कूपन कोड RGCGT, जहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा। पूर्वोत्तर के किस राज्य में हाल ही में मेईतेई चिरोबा चंद्र नव वर्ष मनाया गया? तो friends in which state of north east Meitei Cheiraoba lunar new year has been celebrated? तो मेईतेई जो है दोस्तों ये मणिपुर में मनाया गया। देखो आप देखो यहाँ पर मेईतेई आपको याद रखना मणिपुर से संबंध है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मणिपुर राज्य में मनाया गया है। अब दोस्तों मेईतेई उत्सव है क्या? एक्चुअली वहां पर एक कम्युनिटी पाई जाती है, उस कम्युनिटी को बोला जाता है मेईतेई। इमेज में आप देख पा रहे हैं ये सब मेईतेई समुदाय के लोग हैं। तो मेईतेई समुदाय के द्वारा मणिपुर में मनाया जाता है। और फ्रेंड्स इसे साजीबो नोंगमा पानबा ये भी कहा जाता है, मेईतेई चिरोबा इसे कहा जाता है, ठीक है, दूसरे नाम से भी इसे बोला जाता है। दोस्तों मणिपुर राज्य में हाल ही में बहुत सारे फेस्टिवल्स मनाए गए हैं, जैसे या याओ शांग उत्सव, क्या बोलते हैं इसको, याओ शांग। इसके अलावा संगाई महोत्सव भी यहीं पे आयोजित किया जाता है। भारत के कुछ प्रमुख त्योहार को डिस्कस करेंगे जो अन्य राज्यों में मनाए जाते हैं। सबसे पहले बात करेंगे गोवा में आयोजित, गोवा में शिगमो महोत्सव मनाया जाता है, वात्सल्य मेला न्यू दिल्ली में, खर्ची पूजा त्रिपुरा में और बुनालू महोत्सव तेलंगाना राज्य में मनाया जाता है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने रहा, कृषि प्रमुख वैज्ञानिकों की जी ट्वेंटी बैठक कहां पर शुरू हुई है? Where has G twenty meeting of agriculture leading scientist started? तो फ्रेंड्स बनारस में। कहां पर? बनारस में हाल ही में प्रमुख वैज्ञानिकों की जी ट्वेंटी बैठक हाल ही में आयोजित की गई, कृषि प्रमुख वैज्ञानिकों के, ठीक है। बहुत सारे अलग-अलग मीटिंग्स हो रहे हैं। अभी मैंने आपको डब्ल्यू ट्वेंटी बताया था, वाई ट्वेंटी बताया था, बी ट्वेंटी बताया था। तो दोस्तों बनारस में इसका आयोजन किया जा रहा है, इसका आयोजन शुरू हो ही गया है। तो दोस्तों 17 अप्रैल से बनारस में इसे स्टार्ट किया जाएगा। अब दोस्तों कृषि प्रमुख वैज्ञानिकों का मकसद क्या होगा? नाम से स्पष्ट है, ऐसे ऐसे हमें आगे बढ़ना है कि हम जिस प्रकार से एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकें, फार्मर्स के इनकम को बढ़ा सके, एक ओवरऑल इंटीग्रेटेड अप्रोच ला सके ताकि हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर तेजी से बढ़ सके। क्लियर है? इसका विषय आपको याद रखना है sustainable agriculture and food system for healthy people and the planet. दोस्तों इसके आयोजन में 80 विदेशी प्रतिनिधि इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और दोस्तों 2023 का अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष यूनाइटेड नेशन के द्वारा घोषित किया गया है, मोटे अनाज को समर्पित है। भारत ने इसका प्रस्ताव दिया था। तो फ्रेंड्स भारत ने अभी सम्मेलन भी किया था जिसमें मोटे अनाज को लेकर के पूरी दुनिया को एक साथ लाना चाहता है क्योंकि उसमें बहुत न्यूट्रिशन होता है। तो बाजरा और अन्य प्राचीन अनाज अंतर्राष्ट्रीय पहल पर भी विचार विमर्श किया जाएगा। दोस्तों आज की नॉलेज की फैक्ट्री में बदले हुए नामों को डिस्कस करने वाले हैं। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला है सेना खेल संस्थान जो कि पुणे में है और इसका नाम बदलकर नीरज चोपड़ा स्टेडियम किया गया। नीरज चोपड़ा कौन है याद है आप लोगों को? भाला फेंका था टोक्यो ओलंपिक में और भारत को गोल्ड मेडल दिलाया था। सात अप्रैल को हर सात अगस्त को हर साल भाला फेंक दिवस मनाया जाता है। नीरज चोपड़ा आपको याद रखना है, भाला फेंक खिलाड़ी हैं। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो कि 1991-92 में स्टार्ट किया गया था, इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किया गया। हर साल 29 अगस्त को ही दिया जाता है। काकोरी कांड, इसका नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन किया गया है। मांडूअडी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बनारस जंक्शन किया गया है। मोटेरा स्टेडियम जो कि अहमदाबाद में है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट मैचेस आयोजित किए जाते हैं, नाम बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम किया गया है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय को शिक्षा मंत्रालय किया गया है। चेनानी नाशरी सुरंग, इसका नाम बदलकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग किया गया है। व्हीलर आइलैंड का नाम बदलकर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किया गया है। हैवलॉक द्वीप और नील द्वीप जो कि अंडमान निकोबार में है, तो इसका नाम बदलकर स्वराज द्वीप और शहीद द्वीप किया गया है। ठीक है, चलिए, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में बुजी ब्रिज का उद्घाटन किया है? External foreign minister, foreign affairs minister S Jaishankar has inaugurated the Buzi bridge in which country? तो फ्रेंड्स मोजाम्बिक में, कहां पर? मोजाम्बिक में हाल ही में आप सभी को पता है कि ये युगांडा और मोजाम्बिक गए थे। दोनों देश कहां पर? अफ्रीका में है। और युगांडा में इन्होंने बनारस के, बनारस को वापस से पुनर्जीवित करने के लिए, बनारस घाट को पुनर्जीवित करने के लिए, मैंने आपको करंट अफेयर्स में बताया था, वहां से भी इन्होंने स्टार्ट किया था। तो मोजाम्बिक, मोजाम्बिक में है बुजी ब्रिज। दोस्तों यहां पर आप देखें, ये है हमारे फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर। अब ये जो ब्रिज देख पा रहे हैं ये है बुजी ब्रिज। तो दोस्तों भारत के द्वारा इसका निर्माण किया गया है और इसका वर्चुअली उद्घाटन किया गया है। ये मोजाम्बिक में है। ठीक है दोस्तों, ये पुल जो है दोस्तों आपको टीका बुजी नोवा सोफोला रोड परियोजना का हिस्सा है और इसका निर्माण भारत के द्वारा किया गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। मोजाम्बिक की बात आई है तो मोजाम्बिक की जरा लोकेशन को देखें। ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका महाद्वीप है और अफ्रीका महाद्वीप में इस तरफ है मोजाम्बिक, मोजाम्बिक के बगल में जिम्बाब्वे है, ये साउथ पोर्शन है अफ्रीका का। ठीक है, चलिए तो दोस्तों मोजाम्बिक की बात करें तो यहाँ की जो राजधानी है वो है मपुटो और करेंसी है मोजाम्बिकन मेटिकल। प्रेसिडेंट है यहाँ के फिलिप न्यासी और प्रधानमंत्री एड्रियानो मलिएने।
अगला प्रश्न है, गर्मी ने रिकॉर्ड केवल बांग्लादेश में नहीं तोड़ा है, यहां भी कमर तोड़ दी है, बहुत गर्मी पड़ने लगी एक साथ। पर घबराना नहीं है, अपने आप को हाइड्रेट रखना है, मेडिटेशन करें, योगा करें, कूल रखें अपने आप को, ठीक है। तो बांग्लादेश के किस शहर में अंठावन साल में सबसे अधिक तापमान दर्ज किया गया? ये 15 अप्रैल को दर्ज किया गया है खुलना में। कहां पर? खुलना में अंठावन साल में सबसे अधिक तापमान दर्ज किया गया है खुलना में। लोग बेचैन है, बेहाल है, इतनी ज्यादा गर्मी पड़ रही है। तो दोस्तों यहां पर टेम्परेचर 40.4 डिग्री सेल्सियस देखा गया। 1965 के बाद सबसे अधिक तापमान है, जबकि उच्चतम तापमान 42 डिग्री दर्ज किया गया था। अभी तो अप्रैल शुरू ही हुआ है और यहाँ का टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ रहा है। अभी तो हमें नौतपा देखना है और भी महीने देखने हैं जब गर्मी अपनी चरम सीमा पे होगी। तो बहुत सारी जगह जैसे ढाका है, फरीदपुर है, मनिकगंज है, पबना है, और ये सारी जगहों पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर देखने को मिला है। 1964 में जसोर में इसका जो मैक्सिमम टेम्परेचर रहा है वो 44.5 था और अभी से रिकॉर्ड टूटना स्टार्ट हो गया। कंप्रेस्ड बायोगैस पर दो दिन का वैश्विक सम्मेलन हाल ही में कहां पर आयोजित हुआ है? Where two day global conference on bio on compressed biogas held. तो फ्रेंड्स, कंप्रेस्ड बायोगैस पर दो दिन का जो वैश्विक सम्मेलन है न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया। अब ये बायोगैस कैसे बनता है? तो दोस्तों, जो सब्जियां खराब हो जाती हैं, जो पदार्थ, जो जैविक पदार्थ है, अवशिष्ट पदार्थ बन जाते हैं, बेकार हो जाते हैं, तो उसको सड़ाने गलाने के बाद उससे गैस रिलीज होती है और उस गैस को हम कहते हैं बायोगैस। ठीक है, यहां पर इमेज में आप देख पा रहे हैं हरदीप पुरी जी, जो भारत के पेट्रोलियम मंत्री हैं। कौन है भारत के पेट्रोलियम मंत्री? कौन है? हरदीप पुरी जी हैं। तो ये सम्मेलन 17 और 18 अप्रैल को दिल्ली में आयोजित किया गया। दिल्ली में है Silver Oak Indian Habitat Centre. तो इसका विषय है towards a strong CBG foundation and progressive policy framework for development. देखिए, Indian Federation of Green Energy के द्वारा इसको आयोजित किया गया था। तो इसका काम क्या होता है? ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, जैविक ऊर्जा, सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी और जियोथर्मल एनर्जी, तो इन सभी नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र पर काम करती है। तो नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र क्या होता है? इसे रिन्यूएबल एनर्जी बोलते हैं, इसे नॉन कन्वेंशनल एनर्जी बोलते हैं, जो गैर परंपरागत है, जो कभी खत्म नहीं होगी, जो पोल्यूशन नहीं फैलाएगी, इन सभी को रिन्यूएबल एनर्जी बोलते हैं। ठीक है।
भारत के इतिहास में दूसरी सबसे लंबी छलांग लगाकर एशियाई खेलों के लिए किसने क्वालिफाई किया? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो फ्रेंड्स, इसमें शैली सिंह ने ये इतिहास रचा है और दूसरी सबसे लंबी छलांग लगाकर एशियाई खेलों के लिए क्वालिफाई कर दिया है। इमेज में आप देख पा रहे हैं मेरे, ये है शैली सिंह जिन्होंने ये कारनामा किया है। दोस्तों, इसके पहले जो कारनामा किया था अंजू बॉबी जॉर्ज ने किया था। अंजू बॉबी जॉर्ज की बात करें तो 6.83 मीटर का इनका रिकॉर्ड है और शैली सिंह 6.48 मीटर का इन्होंने छलांग लगाकर एशियाई खेलों के लिए क्वालिफाई कर लिया है। ठीक है, और ऐसा करने वाली दूसरी महिला हो गई हैं। दोस्तों, शैली सिंह की उम्र अभी बहुत कम है, 17 इयर्स की हैं और ये अभी छा गई हैं। वे पहले एशियाई युवा एथलेटिक चैंपियनशिप और युवा ओलंपिक में स्वर्ण पदक भी जीत चुके हैं। एशियाई खेलों की शुरुआत 1951 में हुई है। हर चार सालों में एशियाई खेलों का आयोजन किया जाता है और सबसे पहला एशियाई खेल भारत में हुआ था। भारत के निर्यात गंतव्य के रूप में संयुक्त अरब अमीरात का क्या रैंक है? What is the rank of UAE as India's export destination? तो फ्रेंड्स, इसमें यूएई का रैंक सेकंड है, यानी दूसरा रैंक है। पहला रैंक अमेरिका का है, दूसरा रैंक संयुक्त अरब अमीरात का है। निर्यात मतलब होता है एक्सपोर्ट करना। हम कोई भी देश या तो निर्यात करता है या तो आयात करता है। भारत का बात करें तो अभी हम ट्रेड डेफिसिट है। ट्रेड डेफिसिट का मतलब होता है कि हम निर्यात कम करते हैं, आयात ज़्यादा करते हैं। पर अच्छी खबर यह है कि पिछले कुछ सालों से भारत लगातार निर्यात में वृद्धि कर रहा है। ठीक है, ये अच्छी बात है। किसी भी देश की इकोनॉमी तभी बून में आती है, तभी बढ़ती है जब वो देश दूसरे देशों को सप्लाई करना स्टार्ट कर दे। तो फ्रेंड्स, अभी भारत का ग्राफ बढ़ रहा है। अब यूएई सेकेंड लार्जेस्ट भारत का एक्सपोर्टर कंट्री होने वाला है, हो गया है। तो 22-23 में रिपोर्ट जारी की गई, अमेरिका पहले नंबर पर है और यूएई सेकेंड प्लेस पर है। ठीक है, और थर्ड प्लेस पर है नीदरलैंड। वहीं पे इंपोर्ट की बात करें तो इंपोर्ट में यूएई थर्ड प्लेस पर है। और आपको जान के हैरानी होगी, जो दुश्मन देश चीन है हमारा, जिससे हमारा रोज झगड़ा होता है, उससे हम सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं। चीन और रूस, आपको बता दें, वहाँ से बहुत ज़्यादा मात्रा में भारत इंपोर्ट करता है, ना कि एक्सपोर्ट करता है। ठीक है, हालांकि भारत भी बहुत ज़्यादा मात्रा में चीन को भी एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि Bharat make in India policy पे काम कर रहा है, जिसमें हम बहुत सारी चीज़ों को अपने घर में ही बना रहे हैं और पूरी दुनिया को सप्लाई कर रहे हैं। ठीक है।
यूनाइटेड अरब एमिरेट्स आप यहाँ पर देखें तो ये आप एशिया में आता है, ये इसके बगल में ओमान है और ये सऊदी अरब है। दोस्तों ट्रिपल आर सीरीज पे आ गए हैं और आप सभी के सामने क्वेश्चन आएंगे जहां पर हम 2022 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। तो पहला प्रश्न रहा, एक रिपोर्ट के अनुसार किस देश ने वायु प्रदूषण से रिलेटेड मौतों की अधिकतम संख्या दर्ज की है? तो फ्रेंड्स यहां पर भारत है। वायु प्रदूषण के कारण भारत में सबसे ज्यादा मौतें दर्ज की गई हैं। Which state is the champion of twelfth hockey India senior women's national championship 2022? तो ओडिशा इसका चैंपियन है। विश्व मधुमक्खी दिवस 2022 कब मनाया गया? तो 20 मई को मनाया गया। किस देश के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी की गई है? तो फ्रेंड्स साउथ चाइना के द्वारा। और 2023 का जो ब्रिक्स बैठक होगा कहां पर होगा? साउथ अफ्रीका में होगा, याद रखना। किस राज्य में पूरा पाषाणिक शैलचित्र स्थल की खोज की गई? तो कहां पर खोज की गई? तेलंगाना में। कहां पर? तेलंगाना में। दोस्तों कल का करंट अफेयर्स आपने पढ़ा है, इसे 70 अप्रैल कर लीजिए। तो कल के करंट अफेयर्स का यहाँ पर हम टेस्ट करेंगे और आपका साथ में रिवीजन करने वाले हैं। देखते हैं आप कितना अच्छा नंबर लाते हैं, आपने कितना अच्छे से पढ़ा है। हाथी बचाओ दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 16 अप्रैल को मनाया जाता है हाथी बचाओ दिवस। In which city has the first AIIMS of North East been setup? तो फ्रेंड्स कहां पर सेटअप किया गया है? गुवाहाटी में। कहां पर? गुवाहाटी में इसे सेटअप किया गया है। नेक्स्ट है, किस राज्य में भीमराव अंबेडकर की 125 फीट की ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है? कहां पर? तेलंगाना में। ठीक है। Statue of knowledge Latur Maharashtra में भी अभी स्थापित की गई है, जो कि भीमराव अंबेडकर जी की मूर्ति है। Business leader of the decade award से किसे सम्मानित किया गया? तो business leader of the decade बने हैं कुमार मंगलम बिरला जी। जी ट्वेंटी की वित्त मंत्रियों केंद्रीय बैंकों के प्रमुख की मीटिंग कहां पर आयोजित की गई है? तो कल हम लोगों ने पढ़ा था, ये दूसरी मीटिंग है, वॉशिंगटन में आयोजित की गई, पहली मीटिंग बेंगलुरु में हुई थी। Jupiter icy moons explorer JUICE probe को किसने लॉन्च किया है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। किस देश ने बच्चों के लिए ऑक्सफोर्ड मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी प्रदान की है? तो फ्रेंड्स ये देश जो है घाना है। Who has become Femina Miss India 2023? Nandini Gupta, और इन्हें ताज सिनी सेट्टी ने पहनाया है। किस राज्य में बिहू प्रदर्शन ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया? तो कौन सा राज्य है जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गिनीज? तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है असम राज्य।
एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारत ने टोटल कितने मेडल जीते हैं? तो भारत ने इसमें टोटल 14 मेडल जीते हैं। दोस्तों, आज के स्टैटिक एमसीक्यू जीके के पिटारे में इतिहास के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और आज का टॉपिक है वो है हड़प्पन सिविलाइजेशन। तो यहाँ से बहुत अच्छे प्रश्न बनते हैं, बहुत ध्यान से सुनना, मैं समझाने का भी प्रयास करूंगा। तो देखें, पुरालेख विद्या का क्या मतलब होता है, एपिग्राफी का मतलब क्या होता है? तो शिलालेखों का अध्ययन, स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शंस। तो आप देखें, पहले के लोगों के पास कॉपी पेन तो था नहीं, तो ये क्या करते थे, चट्टानों में लिखते थे। तो हालांकि कुछ का, कुछ को पढ़ा जा सकता था, कुछ को नहीं पढ़ा जा सकता था। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार के स्टडी को एपिग्राफी कहा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे मुख्य विशेषता क्या थी? तो सिंधु घाटी की देखिए, ये सारी विशेषता सिंधु घाटी की है, लेकिन सबसे मुख्य विशेषता थी व्यवस्थित शहरी जीवन। ठीक है, देवी माता की पूजा से संबंधित कौन सा सिविलाइजेशन है जहां पर मदर गॉडेस की पूजा की जाती थी? तो तो ये है सिंधु घाटी सभ्यता। क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता। इमेज में आप देख पा रहे हैं, ऐसे साक्ष्य मिले हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन में जहां पर यह सिद्ध होता है कि मदर गॉडेस की पूजा की जाती है। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? Which is the largest building in Mohenjodaro? तो मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा जो भवन देखा गया था वो था, वो था ग्रेनरी। क्या था वो? ग्रेनरी। इमेज में आप देख पा रहे हैं, बहुत बड़ा यहां पर ये देखने को मिला है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इनमें से कौन सा हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो कौन, इनमें से कौन सा विद्वान था जो सबसे पहले जिसने सर्वप्रथम खोज किया हड़प्पा सभ्यता का? तो ये थे दयाराम साहनी। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के साक्ष्य इस प्रकार से आपको देखने को मिले थे। किस स्थान पर हड़प्पन समय की रथ की एक प्रतिमा प्राप्त हुई थी? तो रथ की जो प्रतिमा प्राप्त हुई थी दैमाबाद में प्राप्त हुई, महाराष्ट्र में है। और ये आप देख सकते हैं विभिन्न प्रकार के टॉयज देखने को मिले थे। ठीक है, नेक्स्ट है, किस जिले में मोहनजोदड़ो स्थित है? कहां पर है? लरकाना में। कहां पर? लरकाना में। ठीक है दोस्तों, इसको आप ये भी याद रखिएगा, यहाँ पे ह्यूज बाथरूम, विशाल स्नानागार भी पाए गए थे, है ना, मोहनजोदड़ो में। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, भारतीय शासन के प्रतीक जो सत्यमेव जयते हैं इनमें से किस ग्रंथ से लिए गए हैं? तो सत्यमेव जयते जो है मुंडोक उपनिषद से लिया गया। कहां से? मुंडोक उपनिषद। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। भारत में वर्ण व्यवस्था किस लिए बनाई गई थी? भारत में वर्ण व्यवस्था जाति जाति से बताने के लिए नहीं गई गई थी। आप लोगों को भ्रम है, ठीक है ना। कोई शूद्र है, ना कोई ना कोई आप कह सकते हैं ठाकुर है, ना कोई ब्राह्मण है, ना कोई वैश्य। हर व्यक्ति का अपना काम होता था, उन्हें व्यावसायिक श्रम विभाजन के आधार पर बांटा गया था, सब एक साथ खाते थे। आज हम लोगों ने अपने आप को एक दूसरे को बांट दिया है। पहले हर व्यक्ति का अपना एक पर्टिकुलर वर्क होता था, उस आधार पे। वैसे अगर प्रेजेंट में देखा जाए तो जो ज्ञान देता है वो ब्राह्मण है, जो आपको ज्ञान देगा वो ब्राह्मण है, टीचर ब्राह्मण है, ठीक है। जो आपकी रक्षा करेगा वो क्षत्रिय, जैसे हमारी सेना आर्मी क्षत्रिय है, ठीक है। और तीसरा, जो आपकी सेवा करेगा, जो सेवा प्रदान करते हैं विभिन्न प्रकार के लोग, आप उन्हें नीचे दर्जा नहीं कह सकते, ठीक है। और जो व्यापार करता उसे वैश्य कहते हैं। ये कैटेगरी बांटा गया था ताकि लोग अपने कामों को समझ सकें। भारतीय संगीत का उद्गम किसे खोजा जा सकता है? तो संगीत का, संगीत देखो, सा से संगीत, सा से सामवेद, ठीक है दोस्तों। 18 अप्रैल के टेस्ट यहां पर हम आपका लेने वाले हैं। 18 अप्रैल के करंट अफेयर्स को आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, अब आपका होगा टेस्ट। तो पहला विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया गया? आपको पढ़ाया 1989 में। कमेंट बॉक्स पे आप शुरू करिए और प्रयास कीजिए कि आपको उसका उत्तर आना चाहिए। होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व होम्योपैथी दिवस। तो विश्व होम्योपैथी दिवस आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है, 10 अप्रैल को मनाया जाता है। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार में कितनी राशि दी जाती है? तो आपको याद रखना है दोस्तों, 25 लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है। फ्रिंजेक्स 2023 अभ्यास भारत और किस देश के बीच में हुआ है? तो यहां पे देखो नाम से स्पष्ट है, फ्रांस। संगाई महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो संगाई जो है मणिपुर राज्य में मनाया गया। सेना खेल सेना खेल संस्थान का नाम बदला गया तो इसको क्या किया गया है? नीरज चोपड़ा किया गया। मोजाम्बिक किस महाद्वीप में है? तो मोजाम्बिक कहां पर है मेरे प्यारे दोस्तों? अफ्रीका में है। पहला एशियाई खेल कब आयोजित किया गया था? तो पहला एशियाई खेल 1951 न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया। मोहम्मद शहाबुद्दीन किस देश के राष्ट्रपति हैं? ठीक है, तो मोहम्मद शहाबुद्दीन चप्पू, आप पूरा नाम कहें तो बांग्लादेश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा। अच्छा नौ ही क्वेश्चन है, चलो।
पहचानो कौन में कल के जो इमेज दी गई थी वो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की थी। आप इनके बारे में पढ़ सकते हैं, प्रीति प्रजापति जी ने इनके बारे में बताया है। इसके अलावा आशीष कुमार प्रजापति ने भी इनके बारे में लिखा है, तो आप स्क्रीनशॉट लेकर के पढ़ सकते हैं। पीडीएफ भी आपको हमारे एप्लीकेशन, हमारे टेलीग्राम में दोनों जगह उपलब्ध करवा दी जाएगी। दोस्तों काम की बात यह है कि आईआरडीएआई असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट जारी की गई है, ठीक है। 45 पोस्ट है, अच्छी बड़ी पोस्ट है, आपको तो एक सीट चाहिए, तो आप इस रिक्रूटमेंट को देख लेना। IRDAI recruitment notification of assistant manager लिखना 2023, तो आप उसको देख लेना। तीन फेज में पेपर होगा, reasoning, English, general knowledge, quantitative aptitude, 40-40 question यहाँ पे पूछे जाएंगे और मिनिमम 21 और मैक्सिमम 30 इयर्स इसमें लिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे 1,45,000 रुपये सैलरी, 75,000 रुपये पर महीना और चीफ हिंदी, बहुत सारे पोस्ट हैं, आपको तो एक पोस्ट चाहिए, आप इसकी पूरी नोटिफिकेशन पढ़ लेना। दोस्तों हमारे एप्लीकेशन पर आपको पीडीएफ मिलेगा, हमारे एप्लीकेशन पर आपको टेस्ट मिलेगा, हमारे एप्लीकेशन पर आपको हर एक चीज़ जो आपके लिए ज़रूरी है वो मिलेगी। आपको Crazy GkTrick application को डाउनलोड कर लेना, जहां पर आपको daily current affairs की पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। नीली पट्टी को क्लिक करना, वीडियो, पीडीएफ, क्विज सब कुछ आपको एक जगह पर मिल जाएगा, हर दिन का, हर महीने का। ठीक है दोस्तों, आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, जहां पर आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहते हैं, पीडीएफ भी यहाँ पे मिलती है। आप हमें, आप हमें डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी फॉलो कर सकते हैं और अच्छा लगा हो तो इन्हीं सोशल मीडिया हैंडल्स पर आप शेयर भी कर सकते हैं। सेशन कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। कल सुबह छः बजे फिर मिलूंगा इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। मैं हमेशा आप लोगों के साथ हूँ, बस लगे रहिए, पढ़ते रहिए, जीवन पर्यंत आपके साथ मैं करंट अफेयर्स के साथ जुड़ा रहूंगा। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।